हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने द रेज institute के यूट्यूब चैनल पर। बच्चों, क्लास 11th में हम लोग वेक्टर पढ़ रहे थे, तो वेक्टर में हम लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया था क्या, triangle law of vector addition. Now अब हम लोग जो पढ़ने वाले हैं इसमें parallelogram law of two vectors, है ना, यानी कि दो मेथड हमने आपको बताए थे, जिसमें से होते तो कई मेथड हैं, लेकिन स्पेशली आपको जो सिलेबस में है 11th के वो दो है, ठीक है, जिसमें हम लोग ट्रायंगल लॉ पढ़ चुके हैं। अब पढ़ने वाले क्या, वेक्टर लॉ। तो आइए ट्रायंगल लॉ पढ़ चुके हैं, Parallelogram लॉ पढ़ने वाले हैं। देखिए Parallelogram लॉ क्या होता है, पहले इसको हम लोग लिटरली समझ लेते हैं एक्चुअल है क्या, उसके बाद हम आपको पूरा मैथमेटिकली पूरा सॉल्व करके दिखा देंगे, ठीक है। देखिए होता क्या है इसमें, जैसे मान लीजिए आपके पास दो vectors हैं, ठीक है, कौन से दो वेक्टर से देख लीजिए, जैसे मान लीजिए आपका वेक्टर ए है, क्या है, वेक्टर ए है, ठीक, और क्या है दूसरा कोई मान लीजिए वेक्टर बी है, तो वेक्टर बी है, जैसे मान लीजिए आपका यहां पर कोई क्या है, वेक्टर बी है। अब इनको हमें इस मेथड से क्या करना है बच्चों, जोड़ना है। क्या करना है, इसको जोड़ना है। तो क्या करते हैं, ध्यान से देखिए, देखिए जैसे ये है उसी तरीके से हम क्या करते हैं, यहाँ पे बना लेते हैं ऐसे, वेक्टर ए हो गया, और जिस एंगल से ये वेक्टर बी गया है उसी एंगल पे क्या करते हैं, एक बेस मान के देखते हैं क्या है एंगल, थीटा है ना, तो सेम एंगल से हम यहाँ पर इसके टेल से, टेल का मतलब समझते हो ना, पूंछ, क्या होती है पूंछ, है ना, वेक्टर में। तो सिंपल सी बात है, यहीं से उसी सेम एंगल से हम लोग ऐसे सीधे से ऐसे क्या कर देंगे, इसको ड्रॉ कर देंगे, ठीक है बच्चों। इस तरीके से हमने क्या किया, ड्रॉ कर दिया। तो अब आप देखिए ये आपका हो गया वेक्टर बी, तो हमने इसको ऐड कर दिया। अब करते क्या हैं, अगर आप देख पाएंगे, अगर आप देख पाएंगे एक बात यहाँ पे, तो दोनों को ऐड कर दिया, यानी किसी सेम पॉइंट पर, किसी एक ही पॉइंट पर दो vectors क्या कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं। तो आपको पता है अच्छे से, जब किसी सेम पॉइंट पर अलग-अलग डायरेक्शन में दो वेक्टर काम करते हैं तो उनका रिजल्टेंट क्या होता है, आपको ये बात अच्छे से पता होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, आप जानते हैं कि अगर कोई दो लोग हाथ पकड़ के खींचें कि नहीं तुम हमारी तरफ चलो तो हमारी तरफ चलो, तो दोनों की मत सुनो, किसी तीसरी डायरेक्शन में निकल जाओ, ठीक है, वही कहानी ये करता है। तो वेक्टर ए कह रहा है, वेक्टर देखो ये पॉइंट जो है ना, ये वेक्टर ए इधर लगा रहा है, कहीं भाई तू मेरे साथ चल, वेक्टर बी कह रहा है नहीं भाई तू मेरे साथ चल। तो ये क्या कहा, हम किसी के साथ नहीं जाएंगे, हम कहाँ से चले जाएंगे, हम तीसरा रास्ता निकाल के चले जाएंगे। तो इसका जो रिजल्टेंट हो गया वो बिल्कुल बीच से सीधे निकलते हुए चला जाता है इस डायरेक्शन में, ठीक है। ये होती है इसकी कहानी, इसी को बोलते हैं रिजल्टेंट। और जो आपका ये रिजल्टेंट होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं परिणामी, यही आपको बताता है दोनों का addition, A plus B, vector A plus vector B को रिप्रेजेंट करता है। अब कहोगे सर एक बात बताइए, आपने ऊपर लिखा है parallelogram law of two vectors, लेकिन यहाँ पर Parallelogram बनता दिख नहीं रहा। हमने कहा ठहरो, देखो अभी आपको थोड़ी देर में दिखने लग जाएगा। देखिए कहानी क्या है, जब आप इसको सीधे ऐसे बढ़ाएंगे, ठीक है ना, ऐसे आप इसको सीधे बढ़ाएंगे तो क्या होगा, देखिए जब आप इसको सीधे बढ़ाएंगे तो देखिए इसको आप ऐड करने वाले हैं, थोड़ा सा मैं इसको सीधी लाइन बना देता हूं ऐसे, ठीक है ना, ये देखिए जाकर के देखो यहाँ पे मैच खा गया। अब देखो ये क्या हो जाएगा, इधर आके मिल जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए आप यहाँ पर क्या बना लिए हैं, Parallelogram दिख गया। तो ये होता है आपको Parallelogram. तो देखिए एक बात समझिए, तो ये वेक्टर ए है तो ये भी इसके सामने वाली साइड भी क्या होगी, वेक्टर ए होगी। ये वेक्टर बी है तो इसके सामने वाली साइड भी क्या होगी बच्चा, वेक्टर बी होगी। तो सिंपल सी बात है, ये वेक्टर बी, ये भी वेक्टर बी, ये वेक्टर ए तो ये भी वेक्टर ए। तो आप देख पा रहे हो बिल्कुल क्या बन गया, Parallelogram, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं क्या, parallelogram law of vector addition, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं बता देता हूं, फिर इसको हम मैथमेटिकली डिराइव करेंगे, ठीक है ना। देखो अगर किसी सेम पॉइंट पर दो वेक्टर अलग-अलग डायरेक्शन में वर्क कर रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं, तो इसका जो रिजल्टेंट होगा वो तीसरी डायरेक्शन जो कि इसके डायगोनल, जो कि पैरेललोग्राम के डायगोनल को बताएगी, विकर्ण को बताएगी, वही होगी क्या आपकी रिजल्टेंट होगी, ठीक है। और रिजल्टेंट हमेशा क्या बताता है, दोनों का एडिशन। क्या बताता है बच्चों, दोनों का एडिशन, ठीक है। अब मेरी बात समझिए, अब मेरी बात समझिए, यहां पर आप एक बात इसमें गौर करें, एग्जाम में अब क्वेश्चन ऐसे डायरेक्टली नहीं पूछता कि आप बताइए parallel law, parallel law of vector addition, आपसे पूछ लेगा कि बताइए क्या हम इस parallel law of vector addition से क्या हम ट्रायंगल लॉ ऑफ बना सकते हैं, बताइए। तो आप कहेंगे कि सर ट्रायंगल लॉ बनाना है तो पता नहीं बना पाएँगे नहीं बना पाएँगे, जरा आप बताइए। मैंने कहा ठीक है भाई। तो देखो अगर आप गौर से देखो, मैंने आपको ट्रायंगल लॉ क्या बताया था, मैंने आपको ट्रायंगल लॉ ये बताया था ना कि जैसे मान लीजिए कोई एक वेक्टर ऐसे है, वेक्टर ए, दूसरा वेक्टर क्या है बेटा, कोई दूसरा वेक्टर इस तरीके से है जो हमने इसको जोड़ दिया था यहाँ पे, है ना। तो इसके टेल से इसके दूसरे वाले वेक्टर के पूंछ को क्या करते हैं, है ना, इसके हेड से इसके टेल को ऐड कर देते हैं। तो सिंपल सी बात है, यहां से इसको क्या कर देते हैं, फिर मिला देते हैं, तो यही आपका क्या बनता है, resultant A plus vector A plus vector B बनता है। तो सिंपल सी बात है। अब आप गौर से जरा गौर फरमाइए इस ऊपर वाले फिगर में, आप देख रहे हो वेक्टर ए वेक्टर बी और इसका रिजल्टेंट क्या है, वेक्टर ए प्लस बी। देख पा रहे हो, मैच खा गया। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि हाँ, yes we can derive triangle law of vector addition from parallelogram law of vector addition. हाँ, हम त्रिभुज के सदिशों के योग के नियम को समांतर चतुर्भुज के योग के नियम से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए ये पूरा इसका लिटरल मीनिंग थी। अब हम बात करते हैं मैथमेटिकली इसको कैसे करते हैं, तो ध्यान से देखिएगा, है ना, हम लिखते चल रहे हैं, इसका डेरिवेशन मैं करके दिखाता हूं आपको क्या है कहानी इसकी, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इसको क्या है सिस्टम। तो सिंपल सी बात है बेटा, हम कुछ ले लेते हैं, पी क्यू नेमिंग कर देते हैं, पी क्यू है ना, R S, P Q R और एस कर दिया। अब सिंपल सी बात है बच्चा पार्टी, अब हम क्या करने वाले हैं, पी क्यू आर एस। अब एंगल देखो, एंगल हम इसको बना दे रहे हैं यहाँ पे, मान लीजिए पूरा पूरा एंगल हमारा कितना है, क्यू है, और ये वाला एंगल कितना है, अल्फा मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, अल्फा। तो बेटा सेम, सेम प्रोसेस के साथ जैसे ये दोनों आपस में क्या होती है, पैरेलल होती है। बेटा ये देखो पी एस और क्यू आर आपस में पैरेलल होंगी, तो ये भी आपका एंगल क्या होगा, थीटा ही होगा। क्या होगा बेटा, थीटा एंगल होगा, ठीक है। तो अब क्या करने वाले, ध्यान से देखिए, यहां से पॉइंट आर से डायरेक्टली हम क्या कर देंगे, इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, लंब, ठीक है। क्या ड्रॉ करेंगे बच्चा, परपेंडिकुलर। तो सिंपल सी बात है, एक ट्रायंगल अलग से तैयार हो रहा है, इसको हम नाम दे देते हैं टी, इस जिस पॉइंट पे मिलके आया है, ठीक है। ये रिजल्टेंट आर है आपका। चलिए अब देखिए हमने सारे क्वेश्चन यहाँ पे पूरे फिगर का नेमिंग कर दिया। अब हम क्या बोलेंगे, फ्रॉम फिगर, फ्रॉम फिगर, यहां से मैं कर देता हूं, फ्रॉम फिगर, फ्रॉम फिगर हम क्या बोलेंगे कि पी आर का स्क्वायर बराबर पी टी का स्क्वायर प्लस आर टी का स्क्वायर। ये देखिए पी आर कहाँ है, देखो पी आर का स्क्वायर यानी कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार यानी कि पी टी का स्क्वायर प्लस आर टी का स्क्वायर, यानी हम इसमें बड़े वाले ट्रायंगल में बातचीत कर रहे हैं, in triangle P R T, P R T में पी टी का, पी आर का square equals to P T का स्क्वायर प्लस आर टी का स्क्वायर, ठीक है। तो अब आप ध्यान से देखिए, अब क्या करेंगे हम लोग, सिंपल सी बात है बच्चा, अब ध्यान से देखिए इसमें हम वैल्यूज रख देते हैं। वैल्यूज रखेंगे बेटा क्या हो जाएगा, पी आर का स्क्वायर बराबर पी आर को हम लिख सकते हैं P Q plus Q T का स्क्वायर प्लस आर टी का स्क्वायर। ये देखिए जो पी टी लिखा है बेटा, पी टी देखो दो चीजों से मिलकर बना है, P Q plus Q T, तो P Q plus Q T का क्या कर दिया, होल स्क्वायर प्लस क्या कर दिया बच्चा, आर टी का स्क्वायर। चलो भाई अब हम बात करते हैं पी आर का square is equal to P Q कहाँ है बेटा, ये रहा पी क्यू। अब देखो क्यू टी की बात करोगे तो क्यू टी, तो क्यू टी निकालने चलोगे बेटा तो जो क्यू टी होगा इसको हम क्या लिखेंगे, क्या लिख सकते हैं, बी कॉस थीटा। क्या लिखेंगे, बी कॉस थीटा का पूरा पूरा यहाँ क्या लिख दिया हमने, होल स्क्वायर अब प्लस, है ना, इस पी क्यू को हम लिख सकते हैं क्या, ए लिख सकते हैं, वेक्टर ए, ठीक है ना, A plus B cos theta का whole square plus R T को लिख सकते हैं क्या, इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, बी कॉस थीटा, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं बेटा, ए साइन, यानी इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहां पर ध्यान से देखिए, इसको हम बोल सकते हैं बी साइन थीटा, क्या बोल सकते हैं, बी साइन थीटा, ठीक है। तो अब देखो सारी वैल्यूज रखो, आर टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी साइन थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो अब देखिए कहानी क्या होने वाली है, इसको ओपन करते हैं और अपना काम करके चलते हैं। देखिए और जो आपका पी आर है बेटा वो क्या है, रिजल्टेंट है आर, तो पी आर की जगह हम क्या लिख सकते हैं, आर का स्क्वायर लिख सकते हैं यहाँ पे। तो जाएगा आर का square equals to A square plus B square cos square theta plus two A B cos theta, ठीक है। अब प्लस यहाँ क्या हो जाएगा, B square sine square theta. एक मिनट बच्चों मैं थोड़ा इंक डाल दूं, है ना, क्योंकि मार्कर का गला सूख गया, गर्मी पड़ रही है।
ठीक है ना। तो देखिए यानी कहानी क्या हो जाएगी, यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा हो गया, अब प्लस यहाँ पे और कुछ लिखा है, अच्छा ये तो हो ही गया। चलो भाई अब देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पर हम एक बात बोल सकते हैं कि यहाँ पे सबको दिख रहा है ना, हाँ, R square is equal to A square plus two A B cos theta, अब प्लस देखिए बेटा ये इसको और इसको हम साथ में ले लेते हैं, ठीक है। तो क्या बनेगा देख लीजिए, बी स्क्वायर कॉमन, देखो यहां भी B square cos square theta, यहां भी B square sine square theta, तो बी स्क्वायर यहां से बी स्क्वायर यहां से कॉमन, तो अंदर क्या बचेगा, क्या बचेगा बेटा, cos square theta plus sine square theta बचेगा। अब मुझको आप लोग बताइए cos square theta plus sine square theta value क्या होती है, वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, वन हो जाएगी। क्या हो जाएगी, वन। तो वन इंटू बी स्क्वायर क्या मिलेगा आपको, बी स्क्वायर मिलेगा। यानी हम यहां लिख सकते हैं कि आर का स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक है भाई। देखो हमने बी स्क्वायर को पहले ही लिख दिया और two A B cos theta यहां लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या कर दिया, इसको स्क्वायर कर दिया, ठीक है। अब कहानी क्या है इसको हम लोग समझ के चलते हैं। देखिए क्या है कहानी, अच्छे समझ के चलते रहिए, ठीक। अब देखो सिंपल सी बात है, आर स्क्वायर इधर जाएगा किसमें बनेगा, अंडर रूट में, तो क्या हो जाएगा यहां पे, R is equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक है। ये आपका रिजल्टेंट का क्या आ गया, आ, फॉर्मूला आ गया। क्या आ गया बेटा, फॉर्मूला आ गया कि आप रिजल्टेंट किस तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से रिजल्टेंट निकाल सकते हैं, इसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है। तो बेटा इस तरीके से हम लोगों ने क्या समझा, मैथमेटिकली इस बात को अच्छे से समझ लिया है, ठीक है। मैथमेटिकली क्या किया हमने, इसको समझ लिया है कि कैसे रिजल्टेंट का फॉर्मूला होता है। ए स्क्वायर मतलब इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर वेक्टर बी का, और two A B cos theta, A B करके टू से मल्टीप्लाई करेंगे जो कॉस थीटा रहेगा उससे। अच्छा ये कॉस थीटा कहाँ से आया, आपको पता है कि थीटा इक्वल्स टू, सबको पता है अच्छे से, है ना। इसको हम क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है बताओ जल्दी से, कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, आ, आधार बटे कर्ण, यानी बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज वाले से ही हमने ये निकाल रखा है, ठीक है। तो चलिए बच्चा पार्टी, आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी, है ना। तो चलिए अभी हम कुछ इसकी स्पेशल केस की बातचीत कर लेते हैं बेटा। किसकी बात करते हैं, स्पेशल केस की। तो चलो देखो रिजल्टेंट मैक्सिमम कब होगा, तो बेटा बताओ, नोट की बात करेंगे तो बताइए रिजल्टेंट मैक्सिमम कब होगा। तो resultant, resultant will be maximum, will be maximum will be maximum if theta क्या हो जाए बच्चों, जीरो डिग्री। थीटा क्या हो जाए, जीरो डिग्री हो जाए, क्योंकि कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन। तो चलिए यहाँ पे हम रख देंगे तो क्या हो जाएगा, r is equal to under root A square plus B square plus two A B cos zero degree. बेटा कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन। तो आप क्या लिख लेंगे, r is equal to under root A square plus B square plus two A B. अब देखो ये ए प्लस बी का क्या है, होल स्क्वायर है, तो आर की वैल्यू क्या हो गई, under root A plus B का होल स्क्वायर। स्क्वायर से रूट क्या होगा, कैंसिल आउट। तो सिंपल सी बात है, आर की जो वैल्यू आ जाएगी ए प्लस बी, यानी बेटा रिजल्टेंट मैक्सिमम होगा जब एंगल क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री। तो हम क्या करेंगे, vectors के मैग्नीट्यूड को ऐड कर देंगे। बात समझ गए, इस तरीके से ये कहानी होके चलती है। तो इस समय हमारा रिजल्टेंट क्या होगा बेटा, मैक्सिमम होगा। उसी तरीके से बेटा मिनिमम कब होगा, मिनिमम कब होगा, सिंपल सी बात है, जब थीटा क्या हो जाएगा, resultant, resultant will be minimum. कब मिनिमम होगा जल्दी बताओ, इफ थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, if theta is equal to 180 degree. क्या होगा बेटा, 180 डिग्री, क्योंकि कॉस 180 की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। तो बेटा यहाँ पे रखोगे 180 आएगा माइनस, यहाँ हो जाएगा माइनस, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कटेगा क्या आएगा, ए माइनस बी। तो आर मिनिमम, जो आपका आर मिनिमम होगा वो क्या हो जाएगा, ए माइनस बी होगा। क्या होगा बेटा, ए माइनस बी। समझ पाए बात को? तो मैक्सिमम कब होगा, जब जीरो डिग्री, मिनिमम कब होगा, जब 180। गॉट इट? तो इस तरीके से हमने स्पेशल केस की बातचीत कर ली है। चलिए तो अब हम आगे बातचीत कर लेते हैं बेटा, है ना। तो देखिए एक बात और हम लोग समझ सकते हैं इसमें, जो हमारा vector addition होता है वो कॉम्यूटेटिव होता है, यानी कि ए प्लस बी अगर आप कर रहे हैं vector A plus vector B, तो आप इसको vector ए माइनस वेक्टर, मतलब कि vector B plus vector A भी कर सकते हैं, ठीक है। यानी बिल्कुल एक कॉम्यूटेटिव वाला रिलेशन शो करता है, ठीक है। और सिंपल सी बात है, उसके बाद ये एसोसिएटिविटी भी शो करता है, है ना, तो दोनों शो करता है। तो फटाफट इसको नोट डाउन करिए तो हम लिख देते हैं। Please pause द video to note it down.
चलिए हम लोग चलते बेटा, समझते हैं। तो हमने दो बातें सीखी, तीसरी बात देखिए क्या करने वाले हैं हम लोग, है ना। जो तीसरी बात हम लोग यहाँ सीखने वाले हैं वेक्टर में, वो देखिए क्या सीखने वाले हैं। हम क्या बोलेंगे, vector addition is commutative. क्या होता है बेटा, vector addition is, vector addition is commutative, is commutative. क्या होता है बेटा, कॉम्यूटेटिव होता है, vector addition is commutative, ठीक है। तो आइए हम लोग बातचीत करके देख लेते हैं vector addition क्या होता है, कॉम्यूटेटिव। तो सिंपल सी बात है, कॉम्यूटेटिव मतलब vector A plus vector B is equal to क्या हो जाएगा, vector B plus vector A. हम क्या लिख सकते हैं, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं कि vector addition क्या होता है आपका, कॉम्यूटेटिव होता है। क्या होता है बच्चों, कॉम्यूटेटिव होता है, ठीक है। यानी कि ए प्लस बी किया तो बी प्लस ए भी कर सकते हो। फिर अगला जो समझने वाले हैं, ये एसोसिएटिव भी होता है बेटा, vector addition is associative, vector addition is, vector addition is associative, associative. Vector addition क्या होता है बेटा, एसोसिएटिव भी होता है। एसोसिएटिव का मीनिंग क्या होती है, देखो मैं आपको ट्रिक से बता देता हूं कि अगर आपने vector A plus vector B plus vector C लिखो, इधर भी vector A plus vector B plus vector C लिखो, करना क्या है, शुरुआत वाले में पहले दो को ऐसे बंद कर दो, अब फिर, अब फिर बाद वाले में क्या करो, बाद वाले को ऐसे बंद कर दो। यही है आपका क्या, कॉम्यूटेटिव। यानी सिंपल सी बात है, आप इस बात को बोल सकते हैं कि अगर a प्लस बी दोनों को ऐड करके आपने c के साथ ऐड किया, वही रिजल्ट आएगा जो आप b प्लस सी को ऐड करके किसके साथ ऐड करोगे, a के साथ ऐड करोगे, ठीक है। तो ये एसोसिएटिव लॉ भी दिखाता है, है ना। तो सुनो, तो सिंपल सी बात है, ये बातें कुछ हमने आपको क्लियरली तरीके से बताई, तो आपने Parallelogram भी आपने अच्छे से पढ़ लिया। तो चलिए अब हम लोग आगे बातचीत करते हैं इसके, है ना। तो किसी भी चीज को कैसे निकालेंगे समझते हैं, है ना, आगे की बात समझते हैं। हमने एडिशन सीख लिया बेटा, इसी तरीके से आपका सब्ट्रैक्शन भी होता है। क्या होता है बेटा, बेटा सब्ट्रैक्शन भी होता है, है ना। तो आप उसको समझ लेंगे। हम लोग बात करेंगे डायरेक्टली जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन। तो मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू vectors, दो vectors की मल्टीप्लिकेशन की बातचीत करते हैं, है ना। चलिए, चलिए बच्चा, इसको आप नोट कर चुके होंगे, चलते हैं हम आगे। मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू vectors, देखिए मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू vectors की बातचीत कर लेते हैं हम लोग। Multiplication of two vectors, multiplication of two, है ना, मल्टीप्लिकेशन ऑफ vectors. देखो बेटा, दो vectors का मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो सिंपल सी बात है, ये मल्टीप्लिकेशन दो टाइप के होते हैं। एक को बोलते हैं हम लोग डॉट प्रोडक्ट या इसी को बोलते हैं स्केलर प्रोडक्ट। दूसरे को हम लोग बोलते हैं क्या, क्रॉस प्रोडक्ट, या इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आ, वेक्टर प्रोडक्ट। ठीक है, तो दो टाइप के होते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, दो, दोनों को बारी बारी से हम लोग सीखेंगे। तो बच्चा पहला हेडिंग लगा लो आपका, है ना, स्केलर, स्केलर और डॉट प्रोडक्ट, स्केलर और डॉट प्रोडक्ट, है ना। स्केलर प्रोडक्ट को ही क्या बोलते हैं हम लोग, डॉट प्रोडक्ट भी बोलते हैं, यानी इसको बोलते हैं अदिश गुणन भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं हिंदी में, अदिश गुणन। तो आइए इसके बारे में हम लोग क्या करते हैं, बातचीत करके देखते हैं बच्चा क्या होने वाली कहानी। देखिए स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है, देखो इट इज डिफाइंड एज, ये कैसे डिफाइंड होता है बेटा, हम क्या लिख लेंगे, it is defined as, it is defined as, इसकी डेफिनेशन आप क्या बोलेंगे, it is defined as the product of their magnitude, है ना, क्या बोलोगे, इट इज डिफाइंड। देखो डॉट प्रोडक्ट की अगर मैं डायरेक्टली बात करूंगा, इट इज डिफाइंड एज, तो जैसे मान लीजिए दो vectors आपको गिवन है, वेक्टर ए और वेक्टर बी, तो इसको सिंपल सी बात है, इसको हम कैसे डिनोट करेंगे, डॉट लगा के। कैसे डिनोट करेंगे बच्चा, डॉट लगा के, है ना। तो इन दोनों का जो डॉट प्रोडक्ट होगा वो कैसे डिफाइंड होगा, डिफाइंड एज कि दोनों vectors के मैग्नीट्यूड लिखिए आप, है ना, मैग्नीट्यूड लिखा vector A magnitude of vector B का प्रोडक्ट, और साथ साथ इनके कोसाइन यानी कॉस से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, यानी इन दोनों के बीच के एंगल से, ठीक है। तो जो आपको मिलेगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डॉट प्रोडक्ट, है ना, क्या बोलते हैं, डॉट प्रोडक्ट। इस, इसको डॉट लगा के लिखते हैं, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया, डॉट प्रोडक्ट। तो कॉस डॉट प्रोडक्ट क्या होता है बेटा, A dot B is equal to magnitude of A into magnitude of B into cos theta. Theta क्या है बेटा, angle between vector A and vector B, ठीक है। तो चलिए हम लोग बातचीत करके इसको देख लेते हैं। यानी कि सिंपल सी बात है, यहां पर कुछ ऐसे होगा, vector ये, ये है, वेक्टर बी ये है, तो इनके बीच का एंगल जो बनेगा वही है थीटा, यहाँ पे कॉस थीटा, ठीक है। तो चलिए बच्चा, इसको हम नॉर्मली हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, vector A dot vector B is equal to क्या हो जाएगा, ए बी कॉस थीटा। इसको हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं मैग्नीट्यूड को, ठीक है ना। तो चलिए अब हम लोग आगे बातचीत करके देख लेते हैं। अब देखिए कुछ बातें हम लोग कर लेते हैं बेटा, कुछ प्रॉपर्टी की हम लोग बातचीत कर लेते हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी, सबसे पहली प्रॉपर्टी की बातचीत हम लोग करेंगे। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट कि scalar product of two vectors, scalar product of, scalar product of two vectors, scalar product of two vectors is always, क्या होता है बेटा, is always, is always a scalar, a scalar. यानी इसका क्या मतलब समझे आप कि scalar product of two vectors, अगर आप दो वेक्टर का स्केलर प्रोडक्ट करते हैं, अदिश गुणन करते हैं, तो आपको हमेशा जो मिलेगा क्या होगा बेटा, वो स्केलर ही मिलेगा। क्या मिलेगा, स्केलर ही मिलेगा, ठीक। पहली बात। दूसरी बात हम बातचीत कर लेते हैं बेटा, दूसरी बात की बातचीत कर लेते हैं कि स्केलर प्रोडक्ट इज कॉम्यूटेटिव। क्या होता है बेटा, scalar product is, scalar product is, is commutative. क्या होता है बेटा, ये कॉम्यूटेटिव होता है। क्या होता है बेटा, कॉम्यूटेटिव होता है, ठीक है ना। स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है, कॉम्यूटेटिव होता है। कॉम्यूटेटिव का मतलब होता है अगर आप ए डॉट बी लिख सकते हैं तो इसको आप बी डॉट ए भी लिख सकते हैं। बात समझ पा रहे हो, यह है कहानी, इसी को बोलते हैं क्या, कॉम्यूटेटिव। गॉट इट। चलो भाई, है ना, तीसरे की बातचीत कर लेते हैं हम लोग। तीसरे की बातचीत करते हैं, scalar product is distributive. Scalar product is क्या होता है, scalar product is, scalar product is distributive. क्या होता है बेटा, डिस्ट्रीब्यूटिव होता है। क्योंकि सर इसका क्या मतलब है, तो डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब होता है कि अगर आप क्या करते हैं, vector A dot vector B plus vector C लिखते हैं, यानी कि अगर आप बी प्लस सी ऐड करके वेक्टर ए से डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो ये अलग-अलग भी प्रोडक्ट हो जाएगा डॉट में, यानी कि vector A dot vector B plus vector A dot vector C, ये भी इसी को बोलते हैं क्या, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करता है, ठीक है। आप दोनों के साथ अलग-अलग करके प्रोडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलो भाई, सिंपल सी बात है। देखिए अब इसमें अभी बहुत कहानी है, है ना। प्रॉपर्टीज में अभी हमने तीन ही आपको बताई कि एक कॉम्यूटेटिव होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव होता है, इसके बाद अब हम कब ये मैक्सिमम होगा डॉट प्रोडक्ट, कब आपका मिनिमम होगा, कब जीरो होगा, ऑर्थोगोनल प्रोडक्ट मतलब ऑर्थोगोनल vectors क्या हैं, सारी बातें हम लोग इसमें करेंगे, ठीक है। तो बच्चों, तो please pause द video to note it down.
चलिए तो बच्चा मिलते हैं नेक्स्ट video lecture में, फिर इसके आगे क्या करेंगे हम लोग, कंटिन्यू करेंगे, ठीक है बच्चों। और तब तक अच्छे से पढ़ाई करिए, video अच्छे लगे तो अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर करिए, और हमारी ऑफलाइन बैचेस बिल्कुल चल रही हैं, आप उसका भी अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।